रोज की तरह एक चरवाहा अपनी भेड़ों को घास के मैदान में चरा रहा था। तभी कहीं से एक मोटा सुअर वहां आ गया। जब चरवाहे की नजर सुअर पर पड़ी तो उसने उसे पकड़ लिया। जैसे ही चरवाहे ने सुअर को पकड़ा, वो तेज आवाज में चीखने लगा और खुद को छुड़ाने का प्रयास करने लगा। लेकिन चरवाहे की पकड़ मजबूत थी। उसने सुअर के सामने और पीछे के दोनों पैर रस्सी से बांध दिए और उसे अपने कंधे पर लटकाकर कसाई के पास जाने लगा। सुअर जोर जोर से चीख रहा था और चरवाहा चला जा रहा था। मैदान में चर रही भेड़ें सुअर के इस व्यवहार पर बहुत चकित थीं। उनमें से एक भेड़ कुछ दूर तक चरवाहे के पीछे पीछे गई और सुअर से बोली, इस तरह चीखते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती। चरवाहा रोज हम में से एक भेड़ को पकड़कर ले जाता है, लेकिन हम तो यूं नहीं चीखते। तुम तो बेकार में इतना उत्पात मचा रहे हो, शर्म करो। भेड़ की बात पर सुअर को बहुत गुस्सा आया। वह और जोर से चीखते हुए बोला, चुप रहो। चरवाहा जब तुम लोगों को पकड़कर ले जाता है तो उसे बस तुम्हारा ऊन चाहिए होता है, लेकिन उसे मेरा मांस चाहिए। जब तुम्हारी जान पर बनेगी तब बहादुरी दिखाना।